नवस्कार स्वागता अब सभी का निउसरूम पोस्ट की खास पेस का स्पोर्ट्स पोस्ट में 18 तारिक को RCB वर्सेस सेस्के के बीच एक नौक आउट और एक बहुत बड़ा मुकाबला है पर जो खबर मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ वो सभी RCB फैंस का दिल तोड सकती है जी हां RCB फैंस के लिए बहुत बुरी खबर है आपको बता दे कि 18 तारिक तो एक तो पहली बार ऐसा होगा कि आखरी बार आप लोग देखेंगे MS Dhoni और Virat Kohli को एक साथ खेलते हुए उसके बाद शायद आप सभी को MS Dhoni और Virat Kohli साथ में खेलते हुए नहीं दिखेंगे तो ये फैंस के लिए बहुत खास मौका होगा और खास मौका इसलिए भी होगा कि इन दोनों टीमों में से कोई एक टीम ही क्वालिफाइ कर पाएगी उस मैच को जीत कर पर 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 यहां पर गड़बड एक चीजी हो रही है कि 18 तारिक को बैंगलूरू में तूफान और बा और अगर मैच के समय पर वो बारिस होता है तो मैच होना एक तरिके से नामुम्किन हो जाएगा क्योंकि वहां पर बताया जाए है कि बारिस होने की संभावना बहुत ज़्यादा है ना सिर्बारिस होने की बलकि उसके साथ-साथ में तूफान आपने पहले दिल्ली में और अब यहाँ पर बैंगलूरू में भी कुछ वैसे ही हालात 18 तारिक को होने के नजर आ रहे हैं और अब इसको देखकर फैंस बहुत ज़्यादा डिसपॉइंट हो रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ तो RCV को सबसे ज़्यादा जटका लगेगा क्योंकि अगर RCV को प्ले आफ में तो सबसे पहले उसको मैच जीतना होगा मैच जीतना है तो उसको अगर रन को चेस करने तो 18 दस्वलों एक और में उस रन को चेस करना होगा और अगर उस वहाँ पर पहले बैटिंग करने तो कम से कम 18 रन से 18 से 20 रन से उस मैच को जीतना होगा तब ही जाकर वो तो ऐसे में ये RCB फैंस के लिए बहुत बड़ा जटका होगा क्योंकि जितना छोटा मैच होगा उतने ही चांसे कम हो जाएंगे RCB के और ऐसे में CSK के लिए तो अच्छी खबर है कि अगर मैच नहीं भी होता तो एक एक पॉइंट मिलेगा और सीधा सीधा RCB बाहर हो जाएग पर सभी चाहते हैं कि 18 तारिक को मैच हो पर जो मौसम रिपोर्ट है कि वहाँ पर बारिस और तूफान आने की संभावना है पर आपको बता दे कि 18 तारिक का दिन IPL का सबसे बड़ा दिन हो सकता आप देखेंगे क्योंकि आपने बहुत बड़े-बड़े मुकाबले इस कुछ नहीं किया जिन्होंने IPL में क्या कुछ नहीं किया और MS धोनी का हो सकता है अगर वो हारते तो MS धोनी का वह आखरी गेम भी हो जाएगा और आखरी बार ये दोनों साथ में खेलते होई दिखाई देंगे तो ऐसे में फैंस यह चाहते हैं कि जीत हार किसी के भी हो पर एक बार साथ में माहीरत को साथ में देखने को मिल जाए और दोनों खिलाडी अपनी अपनी टीमों के लिए अच्छा करें अब देखना होगा क्या तूफान और बारिश जो है वो 18 तारिक के मैच में वहां पर अढंगा डालती है या फिर बल्ले बाज और गेंदबाज वह